हे गाइस, देखो कुछ ऐसी खबर जो जब भी कोई अपडेट आता है तो आपको यहाँ पर दिखना चाहिए। जैसे देखिए आज आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का सर रिजल्ट आया, लोगों को उम्मीद था कि कैसा रिजल्ट आ सकता है, नहीं आ सकता है करके। हालांकि जो भी अब आज पहली बार मतलब देखोगे तो आज नहीं, मतलब अभी हाल फिलहाल में स्टॉक जो है ऑल टाइम हाई जाने की कोशिश किया, जब से आया था तब से गिरा हुआ था सर। तो लोगों को उम्मीद है कि भाई रिजल्ट अच्छे होंगे। तो रिजल्ट में अगर आप देखोगे तो कुछ खास देखने को नहीं मिला अभी तक सर, यहाँ पर अपडेट नहीं किया है। लेकिन इनका एक्सपेक्टेशन जो देखने को मिला कि भाई एक्सपेक्टेड ईपीएस है वन पॉइंट ज़ीरो सेवन होना चाहिए और यहाँ पर रेवेन्यू जो देखने को मिला है सिक्स पॉइंट फोर टू के होना चाहिए, जो कि अभी केवल दो घंटे पहले ही सर रिजल्ट आया। जहाँ पर बताया जा रहा है आईडीएफसी फर्स्ट बैंक का सर जो क्वार्टर रिजल्ट अगर आप देखोगे तो बोला जा रहा है कि भाई प्रॉफिट फॉल 11 परसेंट, सिक्स एटी वन करोड़ देख सकते हो, नील जंप 25 परसेंट। अब देखो एक्सपेक्टेशन Market से एक्सपेक्टेशन कंपनी प्रॉफिट में ही है, लेकिन प्रॉफिट थोड़ा गिर चुका है 11 परसेंट। तो अगर मान लेते हैं कि सर Market के एक्सपेक्टेशन से चीज़ें ऊपर है तो Market इसको थोड़ा ऊपर रखेगा सर, लेकिन Market के एक्सपेक्टेशन के नीचे है तो थोड़ी बहुत गिरावट देखने को मिल जाएगी। उसके बाद आगे देखोगे तो रेलवे में बताया जा रहा है कि sixty eight thousand six hundred thirty four crore का जो है पैसा एलोकेट किया गया सर। ये खबर कब आई है? 27 जुलाई को सर, मतलब आज के डेट में ये खबर आई है, ठीक है। और लगभग कुछ पल पहले ही आया है सर, कुछ पल पहले ही आया है ये खबर, जहाँ पर ये बोला जा रहा है कि सबसे ज़्यादा पैसा जो है सर लगभग जो है ट्रैक बनाने में डाला जा रहा है सर। क्या बनाने में? ट्रैक बनाने में, न्यू ट्रैक बनाने में। अभी कहने का मतलब है कि सर ये जो ट्रैक है हमारे इंडिया के अंदर ये सभी पुराने हो चुके हैं सर, सब कुछ पुराने हो चुके हैं। तो अगर मान लेते हैं इंडिया के अंदर जो ट्रेन चलती है वो 80 के स्पीड से चलती है सर। अभी इसको सर मान लेते हैं कम से कम तो 200 की स्पीड से चलना ही चलना है भाई। अगर 200 की स्पीड से इंडिया के अंदर ट्रेन अगर नहीं चल रही है तो समझो कि हमारा रेलवे सिस्टम बहुत पीछे है। तो इसके लिए सर यहाँ पर लगभग नई चीज़ों को डेवलप करने के लिए नई एलोकेशन के लिए बताया गया है, जो कि लगभग 2.62 लाख करोड़ जो इसमें बोला गया है, इसमें से ज़्यादातर बोला गया है जो अमाउंट है, जिनमें से बोला गया है कि भाई देखो आप लोग ये जो है एग्जिस्टिंग इंफ्रास्ट्रक्चर को भाई डेवलप करना है, देख सकते हो डेवलपिंग एंड अपग्रेडिंग ऑफ क्या है existing infrastructure, launching new and ultra modern यहाँ देख सकते हो ट्रेन। तो ये सारी चीज़ों को सर अगर अच्छे अच्छे ट्रेन्स लाएंगे तो सर इनमें सर हमें लगन, लगाना क्या पड़ेगा सर, हमें उनमें न्यू ट्रैक वगैरह ही तो लाना पड़ेगा ना, फॉर न्यू ट्रैक देख सकते हो, एलोकेशन फॉर न्यू ट्रैक। अब सर रेल विकास निगम लिमिटेड इस चीज़ों के लिए काम करता है सर। इंडियन रेलवे एलोकेशन जो बताया जा रहा है न्यू ट्रैक के लिए, नए ट्रैक के लिए, और रेल विकास निगम लिमिटेड इस फील्ड में बड़ा काम करता है सर। जिसमें से बोला जा रहा है कि भाई देखो sixty eight thousand six hundred thirty four crore जो है कितना, ध्यान से देखिए यहाँ पर Sixty eight thousand six hundred thirty four crore जो है सर, ये किसके लिए? कंस्ट्रक्शन ऑफ न्यू लाइन, देख सकते हो न्यू लाइन, ठीक है, देख सकते हो। तो जो डबलिंग देखने को मिलता है सर कि और एक ट्रैक एक्स्ट्रा बनाना है, अगर देखोगे तो हर हर विलेज में, गांव में दो दो, दो ट्रैक ही होता था सर, दो दो, एक ट्रेन यहाँ से इधर जा रहा होगा, एक ट्रेन इस ट्रेन पे, इस पटरी पे इधर आ रहा होगा सर। तो अब क्या है कि जब इस तरीके से चीज़ें देखने को मिल रहा है तो सरकार सर एक एक्स्ट्रा यहाँ पर रेलवे बनाना चाहती है और एक एक्स्ट्रा यहाँ पर। अब फोर लेन बनना चाहता है सर, वन टू थ्री फोर, तो दो तो पहले से ही था। ये, ये वाले जो हैं सर, ये जो पुराने वाले ट्रैक हैं इस पर तो सर बैलगाड़ी चलेगी, और जो नए वाले हैं सर इस पर बुलेट ट्रेन चल सकती है, सेमी हाई स्पीड चल, ट्रेन चल सकती है। जो हाई स्पीड वाले हैं सर, जो लगभग वन ट्वेंटी के स्पीड में चलेगी, वन फिफ्टी के स्पीड में चलेगी, और जो बुलेट ट्रेन आएगा तो सर वो तो लगभग दो सौ का स्पीड से ऊपर चलेगा। तो ये चीज़ें हैं सर, इस वजह से न्यू ट्रैक बनाना ज़्यादा ज़रूरी है। आईसीआईसीआई बैंक का सर, आईसीआईसीआई बैंक का लगभग जो है एक घंटे पहले, फिफ्टी वन मिनट पहले रिजल्ट आया। यहाँ पर बोला जा रहा है कि भाई इसका जो रिजल्ट है, देखो कहने का मतलब है वो जो पीडीएफ वाला आता है सर रिजल्ट, उसमें भी मैं आपको घुस के जाके दिखा सकता हूँ, लेकिन फ़ायदा कुछ नहीं होने वाला सर, दोनों चीज़ें एक ही है। आप यहाँ पर देखो या सर, या तो फिर बेवकूफ़ बन जाओ, यहाँ पर पूरे डिटेल में भी देखोगे तो सर चीज़ें यहाँ पर वही नजर आएगी, देखो चीज़ें वहाँ पर यही नजर आएगी, और कोई बहुत बड़ी चीज़ नहीं है सर यहाँ पर, ठीक है। तो यहाँ देख के भी समझ सकते हैं आईसीआईसीआई बैंक का क्वार्टर वन का जो रिजल्ट आया, नेट प्रॉफिट eleven thousand fifty nine crore देखने को मिला है सर यहाँ पर। नेट इंटरेस्ट मार्जिन जो देखने को मिला वो थोड़ा बहुत डिप होता हुआ नजर आया है, गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो कुछ खास मैं आपको बोलूँगा कि रिजल्ट नॉर्मल है आईसीआईसीआई का, ना ही ज़्यादा बेकार है ना ही ज़्यादा अच्छा है, एकदम नॉर्मल है सर। कभी कभी बैड न्यूज़ नहीं है मतलब समझो गुड न्यूज़ ही है। उसके बाद sir S W solar, S W solar, Sterling and Wilson renewable energy, ये चार पाँच परसेंट भागता हुआ नजर आया है सर। इस कंपनी का अगर आप देखोगे तो बताया जा रहा है कि इस कंपनी को सर नया ऑर्डर मिला है, कितने का है सर, तो कितने का ऑर्डर है वो बताया जा रहा है थ्री ट्वेंटी एट करोड़ का। और ये रिलायंस की कंपनी है सर, अंबानी की कंपनी है ये, ऐसा है। Sterling and Wilson share upper circuit on order win, देख सकते हो थ्री ट्वेंटी एट करोड़। ये रिलायंस की कंपनी है सर, रिलायंस ने इस कंपनी के अंदर जो है स्टेक खरीद रखा है और कंपनी का रिजल्ट भी जो भी आ रहा है सर एकदम नॉर्मल परफॉर्मेंस करते हुए जा रहा है ऊपर की तरह। तो कंपनी सोलर में अगर देखोगे तो ये रिलायंस की आपको देखने को मिल जाएगा सर। टाटा पावर का भी तो लगभग पाँच सौ दस का टारगेट दे ही दिया गया है सर यूबीएस की तरफ से, और लगभग अदानी पावर तो भाई भागता हुआ नजर आ ही रहा है, और जे एस डब्ल्यू एनर्जी वो भी चलता हुआ नजर आ रहा है। मतलब पावर वाले जितने भी स्टॉक हैं सर जो पिछले नहीं चले थे अब वो बहुत ज़्यादा चलते हुए नजर आ रहे हैं सर। जैसे आइए देख लीजिए यहाँ पर, यहाँ पर ये बीच में तो सर सर्किट भी लग चुका था सुबह में, देखिएगा तो ये पहले बहुत ज़्यादा गिरा हुआ रहता था सर। कितना ज़्यादा गिरा हुआ था, फिफ्टी फाइव परसेंट गिरा हुआ था सर। अब नीचे से जिसने जितने लोगों ने खरीदा तो सर ऊपर देख सकते हो, नीचे से ऊपर तो लगभग वन सेवेंटी टू परसेंट तक का रिटर्न निकाल के दे चुका है सर। और इसका जो हाईएस्ट है वो लगभग सेवन फोर्टी सेवन, सात सौ पचास रुपये के बाजू में है सर। ये जो सर के ई सी इंटरनेशनल ये जो कंपनी है सर, इसका जो रिजल्ट आया है यहाँ पर केवल छः घंटे पहले बोला जा रहा है कि भाई इसका जो है देख सकते हो प्रॉफिट डबल हो चुका सर।
प्रॉफिट डबल हो चुका है सर, देख सकते हो। और सर लगभग साथ में एक खबर भी आई है, सिक्स थाउजेंड करोड़ का यहाँ देख सकते हो फंड रेज के बारे में, मतलब कंपनी अब पैसा रेज करेगी सर। रिजल्ट अच्छे आए हैं, कंपनी अच्छा परफॉर्म कर रही है, कंपनी के पास लगभग सात हज़ार करोड़ तक का सर ऑर्डर भी है और लगभग केवल चार पाँच दिन पहले ही सर कंपनी को लगभग एक हज़ार करोड़ का ऑर्डर मिला है और ये छः हज़ार करोड़ का सर कंपनी फंड रेज भी करने वाली है। तो ये एक अच्छी खबर है सर, और लंबे समय में इसने काफ़ी अच्छा ये रिटर्न भी निकाल के दिया है सर। अभी तक तो काफ़ी अच्छा चलता हुआ नजर आ रहा है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो तो अपना demat account एंजल में ओपन कर सकते हैं, जहां पर demat account free, delivery charges free, केवल ट्वेंटी रुपीज़ लगता है, वो भी इंट्राडे में, जो हर जगह देखने को मिलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, मिनटों में जाकर अपना demat account वगैरह ओपन कर सकते हैं सर, बिल्कुल फ्री में।